तारों का जखीरा सड़कों पर निकला हुआ घर का छज्जा और सड़कों पर बना हुआ ये चबूत्रा सकरी सड़कें उस पर चलता ये बुल्डोसर ये कोई अत्रिक्रमन की कारवाई नहीं है ये इलाके में रहने वाले लोगों और रहगीरों को चौड़ी सड़क देने के लिए किया जा रहा है दरसल उजयन के केडी गेट चौराही से इमली तिराही पर सड़क चौरी करण को लेकर एक बार फिर से कवायट शुरू हो गई है नगर नेगम की टीम मार्ग का सत्याफन पहले ही कर चुकी थी और अब चौरी करण के लिए ज़रूरी काम शुरू हुआ है इस रास्ते का चौरी करण पहले से ही किया जाना था, लेकिन समय के कमी के चलते काम को टाल दिया दिया था एक बार फिर से बिधांसमा चुनाव से पहले सड़क के चौरी करण की कवायट शुरू हुई है खास बात ये भी है कि इस चौड़ी करण में यहां के आम लोग भी सयोगते रहे हैं एक उचित पुआफजे के साथ एक अच्छा सड़क चाह रहे हैं ताकि जाम जैसे समस्या से चुचकारा बचे कार के उड़े पर खचे यह कोई सड़क हाथ से की तस्वीर नहीं है बल्कि यह तस्वीर गोली बारी की है आप सोच रहे होंगे कि आखिर कार शतिग्रस्त है तो फिर गोली बारी कैसी कार के शीशे पर लगे इस इंडिशान को देखे तरसल मामना नर्मदा पुरम का है जहां हूमकार्ड आफिस की बाहर पुरानी रंजिश में गोली बारी जैसी वारदात देखने पूरी है जैसे ही बाइक सवार दो बदमाशों ने कार पर गोली चलाए तो कार सवार आनियत्रित हो गया कार समीत हाथ से कर्शिकार हो गया बोली लगने से यूबक बुरी तरह से खायल हो गया यूबक उजिलस्पताल में भरती करवाए गया बारदात की जुएंकारे मिलते ही मौके पर पोलिस पहुची है युवकों जिलस्पतार में भरती करवा कर आगे की जाँच की जा रही है हम आप जब बीमार होते हैं तो भगवान को याद करते हैं सोचिए अगर भगवान ही बीमार हो जाएं तो क्या हो कुछ ऐसा ही हुआ भगवान बीमार हो गए भगवान की बीमारी दूर करने के लिए आयरुवेदिक औशधी देकर उनका उपचार किया जा रहा है दरसल आचारियों के मुताबिक जेश्ठ पूरिनेमा के पंदरह दिन का समय रितू के संधिकाल का होता है जिसमें स्वास से संबंधी समस्याय होती है और भगवान बीमार होकर भक्तों को इस मौसम में स्वास से संबंधी परहेज बरतनी का संदिश देने के लिए बीमार होते हैं पौरानिक मानेताओं के नुसार भगवान अपने भक्त माधवदास के लिए भी बीमार होते हैं यह 15 दिन वह अपने भक्त के कश्ट अपने उपर ले लेते हैं। इसलिए पूर्णिमा पर उन्हें सनान कराकर 15 दिन तक आयुरुवेद उपचार दिया जाता है। भाई बलभद्र और देवी सुभद्रा के विग्रह को गर्भ ग्रिह से निकाल कर सहस्त्र जलधारा दूध दही घी शहद सहित 21 विधी से महा सनान कराया गया। जहां बड़ी संख्या में स्षधालु शामिल हुए तो वहीं 15 दिन के बाद स्वस्त होकर भगवान जगरनात अपने भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ रत्यात्रा पर निकलेंगे। वहीं अब नर्मदापुरम के बाद पन्ना में भी यही हाल है। भगवान यहां भी बीमार पड़ गए। दुनिया के पालनहार भगवान खुद भी कभी बीमार पड़ गए है। भगवान जगनात स्वामी जी प्राचीन मंदिर यहां पर है जहां भगवान जगनात स्वामी अपनी बहन सुभद्रा भाई बलभद्र के साथ विराज मान है। चलते वे बीमार हो गए। भगवान जगनात स्वामी मंदिर में आज के दिन सुभध राज परिवार की उपस्यती में भगवान को स्नान यात्रा की रस्म अदाएगी की गई। इसे के साथ है इतिहासिक रत्यात्रा महोत्सव का आगाज होगा। बीमार भगवान को ठीक करने के लिए भक्त प्रार्थना करते हैं। सबसे पहले भगवान को मंदिर के गर्भ ग्रिह से बाहर लाया जाता है क्योंकि वैदिक मंत्रो चार के साथ आउशधीय जल से भगवान को स्नान कराया जाता है। और इसी दौरान लू लगने से भगवान बीमार पड़ गए। इससे उनकी दिनचर्या और भूजन विवस्था भी बदल दी जाती है। बात पंडित धीरेंद क्रिश्र शास्त्री की जो आजकल काफी सुर्खियों में रहते हैं। कभी मोर के साथ नाचते नजर आते हैं तो कभी अपने बयानों से चर्चाओं में रहते हैं। अब नई तस्वीर सामय आई हैं जिसमें उनका अलग अंदास नजर आया। ये तस्वीरें गुजात के वडूद्रा की हैं। पंडित धीरेंद क्रिश्र शास्त्री सडखे नाड़े गोलगप्य का स्वाद लेते नजर आये। तस्वीरें देखें। बागिश्वर महराज कैसे गोलगप्य का अनंद उठा रहा है। रसर पंडित शास्री लक्ष्मी नाराइन जोट से लौट रहे थे। और आजवा रोड पर उन्होंने गोलगप्य की स्टॉल को देखा। गोलगप्य को देखकर वो अपने आपको रोक नहीं सके। और स्वाद लेने रुक गए। अब गोलगप्य खाते हुए उनका ये वीडियो खुब वारल हो रहा है। ये दर्दनाक हाद्सा इस हाद्से की कहानी सुनकर रूम रूम सिहर जाएगा। ये कार के परखचु की तस्वीरे आगर मालवा की हैं। जहां एक कार और जीप की भिडंत हो गई। दोनों की बीच इतनी जोदा टकर हुई कि हाद्से में एक की मौत हो गई। इससे बड़ी बात ये है कि 6 लोग गंभी रूप से खायल जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। अभी रुकिए हाद्से की कहानी सिर्फ ये 7 लोगों की कहानी नहीं बता रहा बलकि इस हाद्से में कुल 13 लोग खायल हुए। सोचे हाद्सा कितना भयानक हुआ होगा और अब बात करते के हाद्सा कैसे हुआ। दरसल एक परिवार उजयन में शादी समहारों में गया था। शादी हुई शादी में लोगों ने खूब इंजॉई भी किया। और शादी की गवाही बनने के बाद जब वो वापस लौट रहे थे तो सुसिनेर के रस्दी कार जीप से टकरा गई। हादसे में कार के परकर चूड़ गए। चीक पुकार मच गई। मौके पर एक व्यक्ति इस दुनिया को छूड़ कर चला गया। तो वहीं छे लोग जिंदगी और मौत की बीच साथ से लिए रहे हैं। आन ये लोग घाय लवस्ता में अस्पताल में भड़ती कराए गए हैं। पिरता ने शादी के लिए दवाव बनाया तो युवक मुकर गया। इसकी बाद युवती कोतवाली थानी पहुँची जहां उसकी शिकायत पर एफायार दर्ज कर पुलिस ने आरूपी वब को ग्रफतार कर लिया। पुलिस ने बताया कि माला खेड़ी निवासी मुबीन खान मजदूरी का काम करता है। पिड़ता की शहली के जरीए उससे दोस्ती की और शादी की सपने दिखाकर उसे अपने प्रेम जाल में पसा लिया। करीब एक साल से आरूपी पिड़ता को शादी के अच्छासा दे रहा था। फिल्मों में अक्सर आलिंगन के दोरा नाग नागिन का जोड़ा देखा जाता है। पिश्की चलते सापों के बिल में पानी भरने के कारण ये बाहर निकलाते हैं। इस तरह के नजारे देखने को मिलते हैं। हाला कि पहले भी ग्रामी नंचलों में इस तरह की नजारे देखे गए। पहले आप जोपड़ी में चल रहे इस क्लीनिक को देख लीजिए। फिर हम उस डॉक्टर का नाम भी बताएंगे जो इसे चलाता है। अब जरा इन डॉक्टर से भी मिलने जिए। नाम सोहन इरपाचे, शिक्षा बारवी पास, पेशा एलोपैथी डॉक्टर का। इस क्लीनिक में एलोपैथी दवाओं का अच्छा खासा स्टॉक भरा हुआ है। और मरीजों को खटिया पर भरती करने की सुविधा भी है। लेकिन इलाज के बाद मरीज की जान के साथ क्या हो सकता है ये इस अस्पताल और डॉक्टर के क्वालिफिकेशन से समझ दीजी जो बड़े ही कॉन्फिडेंस के साथ अपनी यूगिता और प्रैक्टिस के बारे में जानकारी दे रहा है। किवल बैतूल जिले में ही जोला चाप मुन्ना भाई टाइप के सैकनो डॉक्टर खर्पतवार की तरह फैले हैं। प्रदेश में ये आकड़ा हजारों में हो सकता है। स्वास सेवाओं के तमाम सरकारी दावों के बीच खुले आम लोगों की जान से खिलवाल करते ये दसवी बारवी पास डॉक्तर यमराज से कम नहीं है। लेकिन इनके साथ ही सिस्टम भी जिम्मिदार है जो इस खर्पतवार का सफाया करने की बजाए मूग दर्शक बने तमाशा देख रहा है। अम अकसर जाने अन जाने में ट्राफिक नियूमों को तोटते हैं और कई बार चालान से बचने के लिए ट्राफिक पॉलस को देखते ही रास्ता बदल लेते हैं। लेकिन भिलाई से एक ऐसी मांदारी की तस्वीर निकल कर सामने आई है जिसने मिसाल काहिन कर दिया है। फिर क्या था? महापौर कुछ जैसे ही अपनी गलती का एसास हुआ चालान कटाने पहुँच गये। साथी उन्होंने चालान कटवाती हुए दुबारा ऐसी गलती नहीं करने का भरोसा भी दिया। वैसे तो जून के महीने में बारिश जमीन को भिगो देती है। नहीं आई लेकिन सूरज की धधकते रूप ने सब कुछ जुलसा कर रखा है। 36 गड़ में गर्मी अपने तेवर दिखा रही है। उत्तर पश्यम से आ रही गर्म हवाओं का असर आम जन जीवन को प्रभावित कर रहा है। पारा चड़कर 45 तक जा पहुँचा है। हाल ये है कि सडकों से लोग गाइब हैं तो वहीं अगले दो दिन के अंदर पारा 47 डिगरी सेलसेल्स तक पहुँच सकता है। आसमानी आफद से लोगों का बुरा हाल है। लोग के थपड़े जो पड़ रहे हैं सु अलग। क्या किसान, क्या आमजन आसमान में टक टकी लगाए हुए हैं कि बारिश की बौच हार आए तो कुछ राहत मिले। खेल हमारे जीवन का एक आवशक हिस्सा है। खेल शरीर को स्वस्त, दिमाग को तेज बनाये रखने के लिए एक बहत वपूर नक्रिया है। खेल जिसे हम खेलने बड़ी बड़ी प्रतिसपरधा में जाते हैं लेकिन इस खेल के लिए बहुत सारी बातें जरूरी होती हैं जिन में से एक ग्राउंड भी है। लेकिन सूचिए हम जिस ग्राउंड पर प्रैक्टिस करें उसकी हालत ही खसता हो तो फिर कोई खिलाडी कै कैसे आगे बढ़ेगा? कैसे अपने खेल को निखारेगा? अब इस तस्वीर को ही देख लीजिए जो अमबिकापुर से सामने आई। ये अमबिकापुर का गांधी स्टेडियम है जहां बास्केटबॉल ग्राउंड जरजर है जिसका खाम्याजा यहां खेलने वाले खिलाडियों को उठाना पड़ रहा है। मैदान जरजर होने की वजह से बच्चे खेलने के दौरान जखमी हो रहे हैं जिससे कई बच्चों का खेलना भी बंद हो गया। नगर निगम अंबिकापूर में करीब 10 साल पहले बास्केट बॉल खेलने के लिए ये प्लेग्राउंड बनाया गया था लेकिन 10 साल में प्लेग्राउंड जरजर हो गया। ग्राउंड की मरम्मत का काम जरूरी है लेकिन प्लेग्राउंड देने के बाद अधिकारी इसकी मरम्मत करना भूल गए जरजर प्लेग्राउंड की वजह से एक तो बच्चों के जूते समय से पहले घिज जा रही है और उस पर प्रतिभा भी घिजी जा रही है अब इस ग्राउंड की वजह से बहुत सारे बच्चे प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं आपको बता दें कि अमबेकापुर के इसी खेल के मैदान से ट्रेनिंग लेकर देश ही नहीं विदेश में जाकर भी खिलाडी अमबेकापुर का नाम रोशन कर रहे थे लेकिन इस खेल के मैदान को जिमेदार अधिकारियों ने नजर अन्दास कर दिया जिसका खामियाजा मासूम छोटे खिलाडियों को उठाना पड़ रहा है प्रदेश में बदमाशों को न पुलिस का खौफ है न कानून का तब ही तो आए दिन किसी न किसी वारदात को अंजाम देते हैं अब एक ऐसे ही वारदात की तस्वीर सामने आई जहां राजधानी के सुन्दर नगर में एक शक्स के साथ मारपीट कर अगवा किये जाने का सीसी टीवी वीडियो सामने आया वीडियो में आप देख सकते हैं कि चार आरूपी दुकान से अपहरण करते हुए दिखाई दे रहे हैं अपहरण करता करीब चार घंटे बाद उस शक्स को कवरधा जिले में कार से फैक कर फरार हो गए पीडिद शक्स इंटीरियर डेजाइनर है युवक के पिता एंटी पीसी में कारीरत है जहां वे चुनाव में दावेदारी कर रहे हैं शक्स के अनुसार अपहरन करताओं ने पहले उसके साथ मारपीट की उसके पिता को चिनाओ में दावेदारी नहीं करने की धमकी दी इधर पुलिस रात में घटना स्थल के आसपास लगे सीसी टीवी कैमराज को कंगालने में जुटी है अपहरन करताओं को पकड़ने के लिए पुलिस पूरी शहर में नाकिबंदी कर देर रात तक जुटी रही तस्पीरों में आप देख सकते हैं कि सफेद रंग की इनुवा कार से चार पांच बदमाश आए उन्होंने पहले उसकी खुब पिटाई की इसके बाद जबरन कार में बैठा कर अपने साथ ले गए वहीं पुलिस अपहरन करताओं की तलाश में दिल्ली, उडिसा, जारखंड और उत्तर प्रदिश के लिए टीम बना कर रवाना हो चुकी है अक्सर देखा जाता है कि लोग अपने बर्थदे, शादी, एनिवर्सरी में डीजे बुक करा कर जश्न मनाते हैं डीजे के धुन पर थरकते हैं, यहां भी कुछ ऐसा ही नजारा दिखा लेकिन वीडियो में डीजे की धुन पर थरक रहे, लोग कोई शादी में थरक रहे हैं और ना ही कोई बर्थदे भार्टी में और ना ही कोई एनिवर्सरी में यह वीडियो तो एक अलग कहानी बता रही है, यह वीडियो धमतरी जिले से सापनी आया है जहां मित्रों ने अपने यार का घर वापसी होने का जश्न मनाया और डीजे की धुन में धरके अपने यार को घर तक सम्माद से पहुचाया दलसल धंतरी के अरजुनी में रहने वाले कुमार सनहा की जिन्होंने 18 सल भारती सीना में मैकनेक पोस्ट में अपना सीवा देनी के बाद घर लोटे घर लोटने पर धंतरी के पूर्व सैनिक परशर्ट समीत कई दोस्त मौजूद दे दें तो सोची आप धन्य हो जाएंगे ना खंडवा की लोगों को भगवान श्रिव ने दर्शन दिया है भगवान श्रिव को देखने के लिए आसपास के गाव के कई लोग पहुंचे दरसल खंडवा में कुएं के खुदाई चल रही थी तबी अचानक खुदाई के द और भी कई सारी मूर्तिया निकली हैं जिसके बाद ग्राम पंचायत सचव ने कलेक्टर को सूचना दी वहीं मौक्य पर पुरातत्व विभाग को भी सूचित किया गया पुरातत्व विभाग श्रिवलिंग किस सधीग की है इसकी जानकारी जुटा रहा है मंडला में सित, कानहा, नेशनल पार्क और परेटेकों की पहली पसंद बागिन दीजे और उसके तीन शावकों का एक विडियो वारल हुआ वारल वीडियो में बागिन डीजे अपने तीन शावकों के साथ नज़र आ रही है वारल वीडियो में बागिन डीजे का एक शावक दो शावकों के साथ अटखेलिया करता हुआ नज़र आ रहा है वारल वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक शावक दूसरे शावकों के साथ मस्ती कर रहा है वारल वीडियो में बागहिन डीजे आगे चलती है वहीं दुबग कर बैठा एक शावक दूसरे शावक के साथ अटखेलियां करता है फिर पास में ही बैठे दूसरे शावक के पास जाकर भी अटखेलियां करता हुआ दिखता है फिर तीन शावक अपनी माँ डीजे के पीछे पीछे चल देते हैं बागिन डीजे को कानहा के दस्तावेज में T27 के नाम से जाना जाता है ये वीडियो कानहा नैशनल पार्क के मुक्की जौन का बताया जा रहा है फिलहाल ऐसे नजारे परेटकों को बहुत कम देखने को मिलते हैं इस खुबसूरत नजारे को वहाँ पर मौझूद परेटकों ने अपने कैमरे में खैद कर लिया जो कि अब T27 से जम कर वारल हो रहा है पेड़ पौधे जंगल ये अगर ना हो तो परियावरण में कितना पुरा प्रभाव पड़ता है ये आप सभी जागते होंगे पेड़ पौधे से ही जंगल बनता है ऐसे में जब पेड़ पौधे काट दिये जाएं तो क्या होगा मामला अमरिकापुर का है जहां सीतापरवन परिछेत्र के ललत पौध से लगे घंगल के बीच दालाब बनाने ठेकेदाते वर्वभाग की मिली भगत से बिना अनुमती सेकड़ों पेड काट दिये दो दिन तक कटाई और पेड़ों को जड़ से उखाणने का ये काम चलता रहा ग्रामिलों के विरोज के बाद पेड़ों के कटाई तो बंद करती गई लेकिन पूरे माबले के लिए सिर्फ वन रक्षक को जिमधार खेराते हुगे निलंबित कर दिया गया वन पाल को नोटस जारी किया गया है जंगल में पोकलेन एक्सिवेटर मशीन से लेकर पेड़ों को काट दिया गया है पेड़ों को उखाड़ा गया घंए जंगल के बड़े हिस्से को पीरान कर दिया गया लेकिन सिर्फ एक मैदानी कर्मचारी पर निलंबन की दारवाई कई सवालों को जन्म दे रहे हैं इस तस्वीर की कहानी बहुत दर्दनाक है इतनी कि सुनकर दिल घबरा जाए इतनी कि सुनकर दिल बैट जाए ये धदकती आग ये उठता धुआ जांची चांपा के पोल्ट्री फॉर्म के है ये तस्वीर है जहां आग लगने की वज़े से करीब एक हजार मुर्गिया जल गए वैसे तो कुछ लोग मासाहारी होते हैं लेकिन इन तस्वीरों को देखकर उनका भी धिल पसीच जाएगा देखे कैसे धदक धदक कर पोल्ट्री फॉर्म जल रहा है इंदर आखे हजारों मुर्गिया वहीं पोल्ट्री फॉर्म में आग की वज़े का खुलासा नहीं हो पाए लेकिन नाखों का नुक्साट का है हाला कि आग लगने की वज़े भी तक सबस्टी जेब में 10 लाख रुपए हो तो कोई लगजरी कार तो कोई अपने सपने के आशियाने के लिए घर खरीदने का सपना देखता है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी जितने के आप एक XUV कार खरीदते हैं उतने में बनारस में सिर्फ एक बनारसी साड़ी मिलती है हैंड मेड बनी के साड़ी इतनी खुपसूरत होती है जिसे देखने वाला बस देखता ही रह जाता है ये साड़ी पूरी तरह हैंड मेड होती है इसमें मशीन का प्रयोग बिलकुल भी नहीं होता बात यदि इंसाडियों की खासियत की करें तो प्योर सिल्क की बनी इंसाडियों में हैंड वीविंग का काम चांदी के तारों से होता है इसके अलावा उस पर गोल्ड की पॉलिश भी लगाई जाती है जो इंसाडियों की खुबसूरती में चार चांद लगा देती है लाल, नीली, सफेद, गुलाबी, रंग के इन खुबसूरत साडियों के कीमत लाखों में है इन बनारसी साडियों को बनाने में 5-6 महिने का वक्त लग जाता है ओर्डर मिलने के बाद इन साडियों की पहले डिजाइन तयार की जाती है इसके बाद इसे बनाने का काम शुरू होता है, इतना ही नहीं, ओर्डर के हिसाब से इससे महंगी साडिया भी बनाई जाती है, उसमें गोल्ड के तारों के साथ जिम्स, स्टोन का भी प्रयोग होता है पहाडों में महिलाएं धीरे धीरे आत्म निर्भर हो रही है, सरकार की विभिन योजनाओं का लाब उठा कर महिलाएं अपने आपको सशक्त बनाने की कोशिश कर रही है महिलाओं के आत्म निर्भरता को बढ़ाने में रामदाना जिसे पहाडों में चौलाई के नाम से जाना जाता है वो सबसे अधिक मददगार हो रहा है चौलाई के लड़ू मंदिरों में महाप्रसाद की रूप में प्रयोग में लाए जा रहे हैं बदरीनाध धाम के दारनाध धाम में चौलाई के लड़ू वित्रित हो रहे हैं चौलाई के लड़ू से पिछले साल लगभग 3 लाग का मुनाफा अलग-अलग समुहों को हुआ था वहीं बदरीनाध धाम के कपाट खुलने से लेकर अभी तक एक लाख रुपए के चौलाई के लड़ू विक चुके हैं राश्रिया जिविका मिशन के तहट महिलाओं को ये काम मिल रहा है जिससे महिलाएं समुह के माध्यम से इसे बना रही है चौलाई का लड़ू के वल इस्थाने महिलाओं के लिए आत्म निर्भरता नहीं बन रहा है बलकि ये भविश्य में किसानों के लिए भी बड़ी आय का साधन बन सकता है क्योंकि जोशिमट जैसे नगरिय शेत्रों में चौलाई का उत्पादन कम ही होता है ऐसे में आसपास के गाउं को भी इस योजना से जोड़ कर चौलाई के पैदावार को बढ़ाया जा सकता है